एक तरफ देश की जनता कोरोना महामारी से परेशान है तो वहीं बढ़ती महँगाई से लोगों का बजट बिगड़ रहा है। इस बात को लेकर संविधान चौक में धुआंधार बारिश में सैकड़ों कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने मोदी सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन करते हुए धुआंधार बारिश में साइकिल चलाई। एक तरफ कोरोना महामारी से लोगों के कामकाज प्रभावित हुए हैं, लोगों की आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया जैसी स्थिति बनी हुई है कि लोग बेरोजगार हुए हैं और कई लोग ब्याज से पैसा लेकर अपना और अपने परिवार का जैसे तैसे गुजर बसर कर रहा है। लोग अभी भी कोरोना महामारी से आर्थिक स्थिति को लेकर बाहर नहीं आए हैं, तो वहीं केंद्र की मोदी सरकार की ओर से लगातार पेट्रोल, डीजल, गैस के अलावा खान पान की वस्तुओं में बेतहाशा वृद्धि की जा रही है। बढ़ती महँगाई को लेकर नागरिकों का जीना हराम हो चुका है, तो वहीं घर की गृहिणी का बजट भी बढ़ती महँगाई से बिगड़ चुका है। अपने परिवार का गुजर बसर कैसा होगा, इस चिंता में लोगों की मानसिकता ठहरी है। बढ़ती महँगाई आसमान को छू रही है। आज भी शहर के अधिकांश लोग भूखे सो रहे हैं, तो कई लोगों ने मौत को गले भी लगा है। केंद्र की मोदी सरकार बढ़ती महँगाई को रोकने में पूरी तरह से विफल नजर आ रही है। बढ़ती महँगाई से देश की जनता का जीना दुश्वार हो रहा है। इस बात को ध्यान में रखते हुए nagpur के संविधान चौक में nagpur शहर और nagpur ग्रामीण के सैकड़ों कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार के खिलाफ महँगाई को लेकर जमकर विरोध प्रदर्शन करते हुए केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। इतना ही नहीं तो धुआंधार बारिश में साइकिल चलाकर सरकार का ध्यान अपनी ओर खींचा। नाना पटोले के नेतृत्व में किए गए इस आंदोलन में सभी कांग्रेस के नेता, पदाधिकारी और कार्यकर्ता बड़ी संख्या में मौजूद थे। यदि मोदी सरकार की ओर से महँगाई को कम नहीं किया जाता है तो देश में आर्थिक स्थिति को लेकर अराजकता और भी बढ़ सकती है। आजाद देश के गुलाम नागरिक जैसी स्थिति बढ़ती महँगाई से हो रही है। इस ओर ध्यान देना बेहद जरूरी है, यही समय की मांग है। संविधान चौक से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ संजय मेरे, INBCN NEWS, nagpur.